हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। दोस्तों अगर आपको मैथ नहीं आती है तो आज से आपको टेंशन नहीं लेना है, मैथ बहुत ही आसान है और हम आपको जीरो से टॉप तक सिखाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। साथियों जैसा कि ये जीरो लेवल की क्लास है तो भैया इसमें एकदम जीरो से चलना है, ठीक है, भागना नहीं है। एक अंक और बिना शेष वाली भाग, भाग के हम आपको सात आठ प्रकार बताएंगे, बस ध्यान से देखना। अगर आपको ये सब आता है तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है, ये बहुत basic कॉन्सेप्ट है, ये आपको आ रहा होगा। जिनको नहीं आता वो ध्यान से देखें, मैं इसको सब बताऊंगा, बस पूरा देखना। अभी आगे हाई क्वेश्चन भी आएंगे, इससे बड़े बड़े क्वेश्चन भी आएंगे। देखो टेबल सभी को आता है, टू का टेबल पढ़ोगे कि फोर आ जाए तो भाई टू टू जा फोर होता है, थ्री थ्री जा नाइन होता है, फोर थ्री जा ट्वेल्व होता है, ये लगभग सब जानते हैं। इसके बाद हम दूसरे टाइप भाग पे चलते हैं। देखो सेकेंड टाइप में आप क्या देखोगे, इस ये दूसरा टाइप है भाग का, इसमें दो अंक में एक अंक से भाग करेंगे। पिछली वाले टाइप में आपने देखा था एक अंक से एक अंक में भाग थी, तो ये टेबल आपको बहुत आसानी से आते हैं। एक बात और बता दूं, अगर आपको टेबल नहीं आता है कमेंट करके बताना, हम आपको टेबल का ट्रिक बता देंगे, आप बहुत जल्दी टेबल याद कर लोगे, ठीक है। तो नाइन टू जा कितना होगा, एटीन। देखो व्हाइट बोर्ड में लिखने की आदत है तो कॉपी में थोड़ा कम सही बैठता है, लेकिन फिर भी आपके समझने लायक लिख लेते हैं, है ना। सेवन का टेबल आप सभी पढ़ना जानते हो कि सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, उसके बाद इसको सब ट्रैक करोगे जीरो आ गया ना। फिर सिक्स का टेबल पढ़ोगे, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, ये हो गया भाग नंबर दो। भाग नंबर एक मैं आपको एक बार फिर से दिखा दूं। देखो ये एक अंक वाली भाग थी, ये पहली प्रकार थी और ये दूसरी प्रकार है, दोनों में अंतर समझ गए ना। अब तीसरा प्रकार देखना, चूंकि हम जीरो लेवल से चलते हैं स्टेप बाय स्टेप, इसलिए कुछ भी नहीं छोड़ना है। मैथ नहीं आता है तो टेंशन नहीं लेना, चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करें और pvrstudy ऐप जरूर डाउनलोड करें, मैथ आएगी गारंटी हमारी होगी। अब इस पर ध्यान देना, तीसरा प्रकार वाली भाग बहुत ही ध्यान से देखना, इसमें क्या है। देखो यार इसमें क्या है, इसमें एक अंक से तीन अंक में भाग करेंगे और शेषफल आएगा कि नहीं आएगा इसे ध्यान से देखना। शेषफल नहीं आएगा, ये अगले स्टेप में बताएंगे, ठीक है। देखो पाँच का पहाड़ा आप सभी पढ़ लेते हो, ये इतना बड़ा है तीन पाँच पाँच, इसमें पूरे में भाग नहीं ले जाएंगे। हम सबसे पहले एक अंक में कोशिश करते हैं, तो पाँच का भाग तीन में तो जाएगा नहीं, इसलिए हम दो अंक को शामिल करेंगे तो पैंतीस में ले जाएंगे। आप सभी जानते हो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव होता है, तो ये थर्टी फाइव दोनों इक्वल है, सबट्रैक्ट करोगे जीरो आएगा, बात ख़त्म। लेकिन अभी ऊपर एक फाइव और बचा है, तो इसमें एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं, उसको नीचे उतार लेते हैं और फिर से हम फाइव का टेबल फाइव में पढ़ते हैं तो फाइव वन जाइए फाइव जाता है, इस तरह से ये जीरो आता है। देखो शेषफल तो जीरो आया, लेकिन इसमें दो स्टेप में आया, जबकि दूसरे टाइप में आपने देखा था एक ही स्टेप में आया था। इसका करोगे इसी तरह से नाइन टू जा एटीन, आप बड़े आसानी से कर लोगे, ऊपर से नाइन उतारोगे, नाइन वन जाइए नाइन कर लोगे, ठीक है। ये होमवर्क खुद से कर लेना। अगला टाइप देखो, तीसरा प्रकार वाली भाग ध्यान से देखो, इसमें क्या होगा, इसमें शेषफल आएंगे। शेषफल कैसे आएंगे ध्यान से देखो। तीन का पहाड़ा आप सभी पढ़ना जानते हो, थ्री का, थ्री फोर जा जाएगा ना, थ्री फोर जा कितना होगा, ट्वेल्व होगा। सब्ट्रैक्ट करोगे फोर्टीन से ट्वेल्व सब्ट्रैक्ट करोगे टू आएगा, है ना, यहाँ पर प्लस में चिन्ह आएगा। उसी तरह नाइन का टेबल पढ़ोगे तो देखो नाइन के टेबल में कहीं नाइनटीन नहीं आता है, नाइन टू जा एटीन होता है, नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन हो जाता है, तो टू टाइम जाएगा, तो नाइन टू जा एटीन मतलब नौ दूना अठारह, इसको घटाओगे तो एक आएगा। देखो ये शेषफल हो गया। छः का भाग करोगे तो छः त्रिक ये भी हो जाएगा अठारह, घटाने पर आएगा एक, इसमें भी शेषफल आ गया। इस तरह से इसको भी कर लेना, ठीक है। एक सबसे बड़ी बात मैं इसमें आपको बता दूं साथियों, जिससे भाग करते हैं उस संख्या को भाजक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? भाजक बोलते हैं। इसे आप डिवाइडर भी कह सकते हो। क्या कह सकते हो? डिवाइडर। जिसमें भाग दिया जाता है उसे भाज्य बोला जाता है, जिसे आप डिविडेंड भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो? डिविडेंड। देखो ऐसे ही कुछ होता है, समझ गए ना, ये होता है डिविडेंड होता है। इसके अलावा जिसमें मतलब जितनी बार भाग जाता है जितनी टाइम, इसे बोलते हैं क्वाइसेंट, ठीक है, जिसे भागफल भी बोला जाता है। इसकी स्पेलिंग होती है Q U O T I E N T, ठीक है। अगर स्पेलिंग के बारे में कोई आपका कंफ्यूजन होगा तो आप निसंकोच उसे बता देना। और लगभग में इसमें सम हो चुका है, ख़त्म हो चुका है, ठीक है। तो एक और इसमें बचता है रिमाइंडर, रिमाइंडर इसे बोलते हैं। जैसे नीचे बच रहा है इसे क्या बोलते हैं? रिमाइंडर, रिमाइंडर, जिसे हिंदी में शेषफल बोलते हैं या शेष बोलते हैं, इसे बोलते हैं भैया भागफल, इसे भाज्य बोलते हैं, इसे भाजक बोलते हैं। ये कॉन्सेप्ट है, समझते चलो, आपके बहुत ही काम का है, ठीक है। देखो जितनी बार ऊपर जाता है उसे क्वोशिएंट या भागफल बोलते हैं, जो नीचे बचता है उसे शेषफल बोलते हैं, जिससे भाग करते हैं उसे भाजक या डिवाइडर बोलते हैं, जिसमें भाग करते हैं उसे भाज्य या डिविडेंड बोलते हैं। देखो ये पांचवा प्रकार देख लो भाग का, बहुत ही ध्यान से देखो। इसमें क्या है ना यार, इसमें आपको भाग करना है लेकिन शेषफल फिर भी आएगा। चाहे देखो आठ का दूना कितनी जाएगा, सोलह, ऐसे जाएगा ना, आठ दूना सोलह, घटा लो इसको, शेषफल एक आएगा। फिर ऊपर से एक डिजिट बचेगा उसको उतार लोगे आप नौ, और फिर से इसमें भाग ले जाओगे, तो एट टू जा सिक्सटीन फिर से जाएगा। और जब आप इसे सब्ट्रैक्ट करोगे तो आप देखोगे फिर से इसमें रिमाइंडर आएगा, मतलब दो स्टेप में किया फिर भी रिमाइंडर आया। वैसे इसमें भी होगा, सेवन टू जा देखो फोर्टीन, सब्ट्रैक्ट करो वन आया, ऊपर से सेवन ले लोगे जो बच रहा है, फिर सेवन टू जा ये देखो फोर्टीन, और फिर से सब्ट्रैक्ट करोगे तो थ्री आया। मतलब इसमें रिमाइंडर आएगा, दो स्टेप में करोगे तब भी आएगा। ऐसे करते चले जाओ, दोनों कर लेना, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट वाले सवाल हैं, कॉन्सेप्ट समझते चलो।
देखो ये अगला टाइप का सवाल है, इसमें थोड़ा सा अंतर है, पांचवा टाइप से थोड़ा सा अंतर है छठवां में। ध्यान दो, उसमें भैया दोनों स्टेप में नहीं कटा था, इसमें क्या होगा, पहली बार ले जाओगे तो सेवन टू जा, ये फिफ्टीन कभी आएगा नहीं, मतलब उससे एक कम जाएगा, सेवन टू जा फोर्टीन, इसको सब्ट्रैक्ट करोगे तो वन इसमें रिमाइंडर आएगा, बगल में बचा हुआ जो नंबर है उसको उतार लोगे। अब दूसरी बार जब ले जाओगे तो सेवन टू जा ये फोर्टीन कम्प्लीटली डिवाइड हो जाएगा और जीरो रिमाइंडर आएगा। इसी तरह से अगला वाले में भी देखो आप, सिक्स टू जा ये ट्वेल्व, मतलब ये डिवाइड नहीं होगा, वन शेषफल आएगा। लेकिन जब दूसरी बार वाला नंबर उतारोगे तो सिक्स थ्री जा एटीन, आप देखोगे ये फाइनल में डिवाइड हो जाएगा, इसमें जीरो रिमाइंडर आएगा। इसको भी लिख लो, ठीक है। बहुत तरह के भाग होते हैं इस तरह से, अंतर देखो दोनों में है कि नहीं, हर प्रकार जो मैंने बताया सभी में अंतर है। तो जीरो लेवल से सीखना है तो यहीं से शुरू होता है यार। साथियों अगला जो टाइप होता है सातवां, वो होता है डिवीजन टाइप सेवन, कभी ना कटने वाली भाग। इसे क्या बोलते हैं आप कमेंट करके बताना, ठीक है। और हाँ, हम आपके लिए दो खाली जगह छोड़ रहे हैं, इस तरह का कोई दो भी और भी भाग कमेंट करके बताना कि ऐसे कौन और भी हो सकता है। जैसे देखो तीन का पहाड़ा इसमें पढ़ोगे तो तीन छंग अठारह ये जाएगा, सब्ट्रैक्ट करोगे टू आएगा। उसके बाद देखो अब फिर टू में भाग नहीं जाएगा, ऊपर आप डेसिमल बढ़ाओगे यहाँ जीरो उतार लोगे, फिर से आप इसे सिक्स टाइम ले जाओगे और फिर एटीन आएगा। आप देखोगे फिर से सब्ट्रैक्ट करोगे तो फिर टू आ जाएगा। लेकिन एक बात यहाँ पर आप ध्यान देना, ये कभी भी कटने वाला नहीं है। दशमलव आप दोबारा तो नहीं बढ़ाएंगे, लेकिन जीरो हम उतार सकते हैं और फिर से हम सिक्स टाइम ले जाएंगे, फिर वही एटीन आएगा। इस तरह से इसे आप करते जाओगे, जीरो उतारते जाओगे, सिक्स टाइम ले जाओगे, फिर जीरो उतारोगे, फिर सिक्स टाइम ले जाओगे, बुढ़े हो जाओगे, कभी कटेगा नहीं यार। तो क्वेश्चन ये है कि इसका आंसर कितना होगा फिर फिर इसका आंसर ऐसे आएगा सिक्स पॉइंट सिक्स के ऊपर चाहे तो बार लगा दो, चूँकि सिक्स जो है बार बार रिपीट हो रहा है, या फिर अगर इसे सार्थक अंक और कोटिमान में लिखोगे उस हिसाब से तो सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन आप लिख सकते हो। क्यों? क्योंकि दशमलव के बाद का जो अंक है पाँच से अधिक है। तो ये इसके आंसर हो सकते हैं। इस तरह से और भी बहुत सारी भागें होती हैं, आप उन्हें कमेंट करके बताना, कोई दो क्वेश्चन बताना, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। बात को समझ रहे हो कि नहीं? तो ये स्टेप बाय स्टेप अगर आप जीरो लेवल मैथ सीखोगे तो मैथ आएगी आपको, गारंटी हमारी होगी, कभी भी नहीं फंसोगे मैथ में, बस करते जाओ। जल्दी से आप क्वेश्चन नोट करो घर के लिए फटाफट, बिल्कुल बिना देर करे हुए नोट करो, क्योंकि आपको होमवर्क करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर होमवर्क नहीं करोगे तो मामला नहीं बनने वाला है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन है, आप इनको घर पे ट्राई करोगे, अगर करोगे तो बहुत अच्छा होगा।
देखो ये होमवर्क फटाफट लिख लो, आप इन्हें घर से ज़रूर करना, ठीक है। अगर अभ्यास करोगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। इन सबको भाग दे करके और हल करना और फिर हमें बताना, ठीक है। इस वीडियो में आकर के यूट्यूब पे फिर से कमेंट करना, और अगर ऐसे रेगुलर क्लास चाहते हो ना तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना यार, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दोस्तों में भी शेयर करना, ठीक है। अगर इतना करोगे तो फिर हमारी कोशिश होगी कि मैथ आपको आएगी, बिल्कुल आएगी, गारंटी के साथ आएगी। ये व्हाट्सअप नंबर है और ये फ़ोन का नंबर है। जिनको भी प्रीमियम क्लास लेना है वो इस पर ज़रूर संपर्क करें। उनको प्रीमियम क्लास ज्वाइन करने के 24 घंटे के अंदर पूरा कंप्लीट basic मैथ मिल जाएगा। वो चाहें तो एक दिन में पाँच घंटा देखें या तीन घंटा देखें, दो घंटा देखें, मतलब जल्दी से जल्दी अपना सारा मैथ का कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा 10 मिनट की ये क्लास हम आपको डेली देते रहेंगे। 5 जून से ये क्लास आप देखोगे शाम को 9 बजे से शुरू हो जाएगी, ठीक है। 5 जून से शाम को 9 बजे ये क्लास चलेगी। इसके अलावा पहले ये रात साढ़े दस बजे से चलती थी और कुछ विशेष क्लासें जो दोपहर में पब्लिश कर दी जा रही हैं, चूँकि ये पिछली क्लासें हैं जिनको पहले पढ़ाया जा चुका है। फिलहाल आज के लिए इतना ही। चलते चलते आपसे निवेदन होगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें pvrstudy प्रयागराज को, और यूट्यूब पे, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर हर जगह हमें फॉलो करें। आप अनअकैडमी पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।